दोस्तों, वेरी गुड मॉर्निंग, स्वागत है सबका इन्फोबेयर चैनल में। मैं हूं आपका दोस्त आपका बेयर, स्वागत कर रहा हूं दोस्तों सबका। फिफ्टींथ ऑफ फेब है दोस्तों, आज ट्रेडिंग का फर्स्ट वीक मंडे है। I hope आप सब तैयार हो। कल प्यार वाला दिन खत्म हो चुका है दोस्तों। I hope आप जिससे प्यार करते हो वो कन्विंस हो चुकी होगी। मेरी वाली जो है अभी भी भाव खा रही है, और अगर आपकी भी भाव खा रही है दोस्तों तो टेंशन मत लीजिएगा, लगे रहिएगा, मान जाएगी एक ना एक दिन। किसी ने कहा है कितना चीखेगी, रूठेगी, चिल्लाएगी, दोस्तों एक दिन हसीना मान जाएगी। तो बने रहिएगा दोस्तों, हार मत मानिएगा। नेक्स्ट वैलेंटाइन आप बिल्कुल उसी के साथ मनाएंगे। और अब बात करते हैं दोस्तों Clariant Chemicals की। जी हाँ, इस स्टॉक में बहुत ही बढ़िया मूव देखने को मिला है दोस्तों। आज मॉर्निंग में बहुत ही जबरदस्त गैप अप, 19% का गैप अप दोस्तों हिलाकर रख दिया आज इस स्टॉक ने मुझे भी, क्योंकि मेरे पास भी Clariant Chemicals है, काफी बड़ी क्वांटिटी में ये स्टॉक मैंने लेकर के रखा हुआ था जब इसने डिविडेंड डिक्लेयर किया था। आ, मैंने एवरेज कर लिया था इस स्टॉक को काफी बढ़िया लेवल पे, और अभी आज के 19% के बाद आई मीन प्रॉफिट, तो it sounds good for me. और I hope अगर आप भी थोड़ा ऊपर के लेवल पर अभी फंसे हुए हो तो मैं यह सजेस्ट करता हूं कि अभी पूरा वीडियो पहले देख लीजिएगा, फिर उसके बाद में डिसीजन मैं आपको बताऊंगा कि क्या करना चाहिए। और इसके साथ में पचास रुपए का डिविडेंड भी ये स्टॉक देने वाला है, तो उसका क्या इंपैक्ट होगा उसके बारे में भी मैं यहाँ पर बताने वाला हूं, तो बने रहिएगा वीडियो में आखिर तक दोस्तों। और दोस्तों अभी पहली बार हमारे चैनल पर आए हो आप, अभी तक Subscribe नहीं किया हुआ है हमारे चैनल को, तो ऐसे वीडियोस देखने के लिए और ऐसे चमकदार शेयर्स पाने के लिए, बढ़िया रिटर्न कमाने के लिए, अच्छी अमाउंट साथ लेकर जाने के लिए अब बढ़िया स्टॉक में इन्वेस्टमेंट करना बहुत ज्यादा जरूरी होता है दोस्तों। और ऐसे समय में एक ऐसा बंदा कोई चाहिए होता है, अगर आप स्टॉक नहीं ढूंढ पा रहे हो तो एक ऐसा चैनल चाहिए होता है, एक ऐसा पार्टनर चाहिए होता है जो आपको सही स्टॉक ला करके दे और आप सीखो उससे किस तरह से स्टडी किया जाता है। और बिल्कुल इन्फोबेयर आपके लिए यही काम कर रहा है दोस्तों। और अगेंस्ट में आपसे चाहता क्या है दोस्तों, बस चैनल पे सब्सक्रिप्शन, रेगुलर वीडियोस देखना, इससे ज्यादा तो आपसे कुछ हम लोग मांग नहीं रहे। Telegram चैनल भी है दोस्तों, Subscribe कर सकते हैं, लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में देकर के रखा हुआ है। वहां पर भी काफी सारी चीजें हैं और वो भी बिल्कुल मुफ्त है दोस्तों, फ्री, एक रुपया नहीं लिया जा रहा है आपसे। जब इतनी बढ़िया सर्विस आपको दी जा रही है तो आप क्यों भाग रहे हो ऐसे चैनल के पीछे जहां पर आपको सट्टेबाजी सिखाई जा रही है, इंट्राडे सिखाया जा रहा है। जरूरत नहीं है दोस्तों, पैसा बनता है। जी हाँ, काफी बड़े इन्वेस्टर लोगों ने कहा है, अगर नाम लूं तो दोस्तों सोचिएगा, बात राकेश झुनझुनवाला की है या विजय केडिया की है या अग्रवाल साहब की है। काफी सारे लोगों ने एक चीज बोली है, ठंडे दिमाग से इन्वेस्टमेंट करो, सही जगह पर इन्वेस्टमेंट करो, पैसा बनता है दोस्तों। ठीक है, अब वीडियो को शुरू करते हैं, बात करते हैं Clariant Chemicals के बारे में।
देखिए दोस्तों, कल का मेरे ख्याल से दो या तीन दिन पहले मैंने एक वीडियो बनाया था Clariant Chemicals के ऊपर और मैंने बोला भी था कि कोई जल्दबाजी नहीं करेगा, रुकिएगा थोड़ा, एवरेज कर सकते हैं, एवरेज करने की कोशिश कीजिएगा यहाँ पर अगर आपका रिस्क एपेटाइट अच्छा है, क्योंकि देखिए कंपनी डेट फ्री है, स्पेशलिटी केमिकल बनाने वाली कंपनी है और ऑलरेडी काफी हाई लेवल तक जा चुकी थी, तो यहाँ पर पॉसिबिलिटीज भी है, रिकवरी रेट भी अच्छा था और इसके चलते आने वाले समय में ये बढ़िया ग्रोथ भी दिखा सकता है। एटलीस्ट हमारे जो अटके हुए पैसे हैं वो रिकवर हो सकते हैं और वहां पर थोड़ा क्रीम लेकर के, वो जैसे हमने ऑलरेडी डिविडेंड के लिए क्रीम तो चाट ही लिया हुआ है, बट इसके ऊपर भी अगर हमने थोड़ा बेहतरीन मिल जाता है, जैसे केक को बोलते हैं ना cherry on the top of the cake, तो वो जो है वो भी हम लोग आसानी से यहाँ से निकाल सकते हैं। तो अब बात को मैं आर्टिकल एक्चुअली लेकर के चलता हूँ, टाइम्स का आर्टिकल है, पहले वहां पर जाकर मैं आपको दिखा दूं कि क्या डिटेल्स हैं, उसके बाद में और थोड़ा आगे जाकर के बात करेंगे हम लोग। देखिएगा दोस्तों, Clariant Chemicals ने आज 19% का हाइक दिखाया था, ये गैप अप ओपन हुआ था, ये सबसे बड़ी बात है। 470 रुपए के आसपास का इसने जो है वो हाई टच किया था आज इंट्राडे का। इसने डिविडेंड डिक्लेयर किया हुआ है दोस्तों 500% का, यानी 50 रुपए पर शेयर का डिविडेंड डिक्लेयर किया हुआ है। इसका डेट फिक्स हुआ था, रिकॉर्ड डेट जो है वो सेकेंड ऑफ फरवरी है और इसका जो एक्स डेट है वो है एटीन्थ ऑफ फरवरी। तो ये डेट जो है वो नोट कर लीजिएगा, एटीन्थ ऑफ फरवरी, ठीक है। यहाँ पर कंपनी ने जो प्रॉफिट नोट किया है वो लगभग 19 करोड़ का नोट किया हुआ है, जो पिछले साल के क्वार्टर में तीन सौ, माफ कीजिएगा, तीन करोड़ का जो है वो लॉस यहाँ पे नोटेड किया गया था। अगर हम लोग सेल्स की बात करें तो 7% से बढ़कर यह 202 करोड़ रजिस्टर्ड हुआ है, जो पिछले साल के क्वार्टर में 188 करोड़ के आसपास था। तो आप देख सकते हो सेल्स में भी बढ़ोतरी है, प्रॉफिट में भी बढ़ोतरी है। साथ ही साथ कंपनी की तरफ से एक स्टेटमेंट आया हुआ है यहाँ पे, जिसने एक इंपैक्ट क्रिएट किया कि Q3 के रिजल्ट काफी स्ट्रांग रहे, साथ ही साथ में वर्किंग कैपिटल इस या फिर कॉस्ट कंट्रोल जो है, ऑपरेशनल एक्टिविटीज है, ये सारी सस्टेन्ड है, स्टेबल है और आने वाले समय में इसमें ग्रोथ जो है वो दिख सकता है। पर यहाँ पर एक छोटी सी बात है जो मैं आपको बताना चाहता हूं, यह उतना इंपैक्ट जो है वो क्रिएट नहीं करती या उसकी वैल्यू जो है वो उतनी है नहीं, फिर भी आपको पता हो इसलिए मैं आपको बता देता हूं। यहाँ पर कंपनी की तरफ से एक टीडीएस का मसला निकल कर आया हुआ है। इनको टीडीएस की तरफ से, यानी जो टैक्स अथॉरिटी है उसकी तरफ से 9 करोड़ 24 लाख प्लस उसके ऊपर का जो 34.90 लाख का जो टैक्स है, यानी टैक्स इंटरेस्ट है, वो भरना पड़ेगा, क्योंकि यहाँ पे शॉर्ट डिडक्शन ऑफ टीडीएस हुआ है। जहां पर आप पैसे भरने होते हैं वहां पर अगर आप शॉर्ट पैसे भर देते हो तो that is a short TDS deduction होता है, तो वो यहाँ पर इनको भरना पड़ेगा। बट कंपनी की तरफ से ये बोला जा रहा है कि भाई ये प्रॉपरली भरा हुआ है और ऐसे कोई बुक ऑफ अकाउंट्स में ऐसी कोई गलती दिखाई नहीं दे रही है। बट अगर जो भी है वो कंपनी अपना देख लेगी, क्योंकि वो डिविडेंड जो पेड किया गया था वो पेरेंट कंपनी को पेड किया गया था, ठीक है। तो यहाँ पर कोई मसले वाली बात मुझे दिखाई नहीं दे रही है। चार्ट की तरफ अगर हम लोग ध्यान देते हैं ना दोस्तों तो देखिएगा ये ट्रेंड है, बॉटम ट्रेंड आप देखिएगा जनरली हम लोग ट्रेड कर रहे थे कहीं 400 के आसपास फ्राइडे जब क्लोज हुआ था और सीधा ओपन हुआ है 60 टू 70 रुपीज ऊपर। तो आप देख सकते हैं ये गैप अप नहीं है, ये महाभयंकर ज्वालामुखी फट चुका है यहाँ पे और ये बहुत बड़ा इंपैक्ट क्रिएट कर सकता है अगर आज ये यहाँ पर स्टेबल हो जाता है। और देखिएगा दोस्तों डिविडेंड का इंपैक्ट पहले देखिए, अगर ये स्टेबल कर जाता है 18 तारीख तक और ये कंटिन्यूस रहता है ये ट्रेंड, तो शेयर हमें 500 रुपए टच करते हुए दिखाई दे सकता है। बहुत ही बढ़िया यहाँ पर मूवमेंट बन सकता है दोस्तों, बहुत ही बढ़िया मूवमेंट बन सकता है अगर बस ये ट्रेंड जो है ये कंटिन्यू रहे। यहाँ पर कुछ लोग हैं जो काफी दिनों से दबे दबे थे यहाँ पर, वो भाग रहे हैं फिलहाल, वो अपना मौका ढूंढ के छोटा सा लॉस बुक करके वो यहाँ से भागने की कोशिश में दिख रहे हैं और इसी के लिए हमें ये लाइन दिख रहा है। और यहाँ पर कुछ बाइंग भी हल्की सी आती हुई दिख रही है जो कंसोलिडेट करने की कोशिश की जा रही है यहाँ पर। बट यहाँ पर देखिए मेरा सजेशन क्या है, देखिए चीजों को समझा कीजिएगा, जब डिविडेंड दिया जाता है तो एक्स डेट के बाद स्टॉक जो है वो उतना डेटोरिएट भी होता है, यानी अगर साढ़े चार सौ पर यह डिविडेंड डिक्लेयर होता है तो यह डेटोरिएट होगा और ये 410 पर चला जाएगा, 460 से 50 रुपया कट हो जाएगा और स्टॉक जो है वो 410 पे चला जाएगा और वापस से वहां से ये ग्रो करना शुरू करेगा। अगर स्टॉक 410 में भी चला जाता है दोस्तों तो यहाँ पर एक स्ट्रॉन्ग सपोर्ट दिखाई देता है, यानी ये 410 के नीचे जाने के चांसेस काफी ज्यादा कम है। अगर आप 410 के बाद एंट्री करना चाहते हो तो आप बिल्कुल यहाँ पे एंट्री कर सकते हो, लेकिन अभी फिलहाल कोई नया एंट्री अगर करने के बारे में आप सोच रहे हो सिर्फ डिविडेंड को लेकर के, तो मैं यहाँ पे कहूंगा जी बिल्कुल नहीं, आपको यहाँ पर कोई भी एंट्री या पोजीशन नहीं बनानी है एटलीस्ट डिविडेंड के लिए। तो हाँ, अगर आप कंटिन्यू करना चाहते हो तो एक टाइम है आपको 410 के पास जब डिविडेंड का एक्स डेट निकल जाएगा, करेक्शन हो जाएगा, उसके बाद में डेफिनेटली आप यहां पर एंट्री कर सकते हो। ठीक है, तो ये था न्यूज, ये था उसका भागने का रीजन और एंट्री एग्जिट के ऊपर बातचीत। वीडियो अच्छा लगा है दोस्तों तो लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा अपने दोस्तों के साथ जहां पर भी आप कर सकते हो, व्हाट्सएप पे, आपके Telegram पे, आपके Facebook पे, प्लीज इसको शेयर कीजिएगा, ज्यादा से ज्यादा लोगों तक हमें ये वीडियो पहुंचाना है। और साथ ही साथ में आप कहां पर अभी Clariant Chemicals पे अटके हो ये जरूर हमें कमेंट में बता दीजिएगा। मिलते हैं बहुत ही जल्द अगले वीडियो के साथ, तब तक के लिए थैंक यू वेरी मच।